Waqf Board की ज़रूरत क्या थी और Waqf Board में जो बदलाव की बात हुई सामने आ गई, इसकी क्या ज़रूरत थी?
देखिए, मेरे एक हाथ में भारत का संविधान है और दूसरे हाथ में ये WAQF कानून है। पहली बात तो भारत के संविधान में WAQF WAQF नाम का शब्द ही नहीं है।
ये तो एक देश में दो, एक देश दो विधान चल रहे हैं।
एक देश में दो विधान चल रहा है, एक देश में दो विधान चल रहा है, इसलिए मैंने इसको चैलेंज किया हुआ है।
हाँ नहीं, ये कहते कैसे हैं कि ये हमारी प्रॉपर्टी है?
पावर
भाई कुछ इनके पास सिर्फ कहने के लिए कह देते हैं या कुछ पेपर या कुछ होता है, कैसे कह देते हैं?
2000, 2013 में जो इसको चेंज किया WAQF Board को, हाँ। उसमें उसमें तो कोई जांचने का कोई तरीका ही नहीं छोड़ दिया कि मतलब वो जिसको भी कह दे, बस ये इतना कह दे यहाँ बाबर का घोड़ा घास खाता था तो वो हो गई WAQF की प्रॉपर्टी। अनलिमिटेड पावर के कारण क्या हुआ कि खेल का मैदान, चारागाह, गोचर जमीन, बंजर जमीन, शादी विवाह के लिए जो गांव देहात में छोड़ा जाता है कि भाई शादी विवाह यहाँ होगा नहीं, पब्लिक प्लेस छोड़ दिया जाता है, वो सारी जमीनों पे कब्जा करता जा रहा है। ट्राइबल एरियाज हैं जहां उनको बेचारों को पता ही नहीं है कि WAQF होता क्या है, वो जाके सीधे नोटिस देता, बोले जी एक काम करो, ये WAQF प्रॉपर्टीज को खाली करो। आदिवासियों से आदिवासियों की जमीन पर कब्जा हो रहा है एकदम।
तो, तो गुंडागर्दी चल रही है।
उड़ीसा, उड़ीसा में आपका कालाहांडी वाला एरिया वहां के उठा के देख लीजिए। Waqf Board अमीरों को नोटिस भेज के एक्सटॉर्शन करता है और ट्राइबल्स को नोटिस भेज के उनको कन्वर्जन करता है। आपने पेपर में नोटिस दे दिया कि भाई ये जमीन WAQF की है, जिसको अपना जवाब देना है दे। एक महीने के अंदर जवाब नहीं दिया तो वो जमीन WAQF की हो गई। WAQF के मामले में डीएम कुछ नहीं कर सकता। Waqf Board अगर कह देगा कि भैया ये जमीन WAQF की है, इसको खाली कराओ, तो डीएम को अपनी फोर्स ले जाके खाली करवाना पड़ेगा। दुबई, बहरीन, ऐसे बहुत सारे इस्लामिक कंट्री हैं और वहाँ जहाँ से इस्लाम शुरू हुआ वहाँ पे एक भी मज़ार नहीं है, क्योंकि मज़ार बनाना, मज़ार पे जाना अनइस्लामिक है, अनकुरानिक है, हराम है। मैं आपको बड़े जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, जब मैंने ये Waqf Board को चैलेंज किया, मेरे पास सौ से ज़्यादा मुस्लिम्स के फ़ोन आए कि आपने बहुत अच्छा काम किया। और आज भी जब ये सुना, ये आया कि भाई पार्लियामेंट में बिल आ रहा है, तो मेरे पास दुनिया भर के फ़ोन आ रहे हैं।
कह रहे संविधान में आप बदलाव कर रहे हैं, ये गलत कर रहे हैं, जब संविधान में कहीं जिक्र नहीं है।
अरे मैं यही तो कह रहा हूं कि मैं ओवैसी साहब को चैलेंज करता हूं, इस भारत के संविधान में एक बार वो मुझे WAQF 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 शब्द दिखा दे। क्योंकि दाढ़ी वाढ़ी ओवैसी साहब बढ़ा लिए हैं तो वो भी मानते हैं कि वो जो कहेंगे सब उसको बड़े ध्यान से सुनेंगे, मानेंगे। ओवैसी साहब की नब्बे परसेंट बातें झूठ होती हैं।
मुझे लगता है कि आप एक स्पेशल क्लास लगाएंगे संविधान की कि आइए ओवैसी जी मैं आपको बताता हूं कि क्या है संविधान।
मैं आपके माध्यम से ओवैसी जी को कह रहा हूं कि एक बार आए, मैं उनको संविधान की इंटरप्रिटेशन करके बताऊंगा एकदम।
मतलब अश्विनी जी की पाठशाला।
मैं ओवैसी जी को खासतौर पे, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बाकी पर्सनल लॉ बोर्ड और जमीयत उलमियत में लोग उतनी संविधान की बात नहीं करते, बार बार वो करते हैं और वो बैरिस्टर हैं, वो बाहर से पढ़ाई वढ़ाई करके आए हैं, मेरे को नहीं लगता वो कौन सकता।
तो ये जस्टिफाई करने की कोशिश तो नहीं है कि मैं अपनी बात को अगर कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए कहूंगा तो और स्ट्रांग होगी, लोग विश्वास कर लेंगे। वो अपनी ही कौम को बरगला रहे हैं, अपनी ही कौम का इस्तेमाल कर रहे हैं खुद के फायदे के लिए।
मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन ओवैसी हैं।
तो WAQF Board जिसको लेकर इस वक्त चर्चाओं का बाजार गर्म है, हर किसी के अपने तर्क हैं, हर किसी की अपनी बातें हैं, लेकिन उन तर्क और उन बातों के बीच में आज हम आपको असलियत बताएंगे, वो असलियत जो WAQF Board से जुड़ी हुई है, जो किसी ने आपके सामने नहीं रखी, वो सच जो अभी तक छिपाने की कोशिश की गई, वो क्या कुछ है आज हम सीधे सुनेंगे Ashwini Upadhyay जी की जुबानी, जिन्होंने इस मामले में पिटीशन फाइल की और सबके सामने सच लाने की कोशिश की गई। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो हमारे साथ इस वक्त सीनियर एडवोकेट जुड़े हुए हैं। सर, सबसे पहले मैं यही जानना चाहूंगी कि WAQF Board को लेकर बहुत थ्योरीज हैं, WAQF Board की जरूरत क्या थी और WAQF Board में जो बदलाव की बात हुई सामने आ गई, इसकी क्या जरूरत थी?
देखिए, मेरे एक हाथ में भारत का संविधान है और दूसरे हाथ में ये वक्फ कानून है। पहली बात तो भारत के संविधान में WAQF वक्फ नाम का शब्द ही नहीं है। Waqf board, Waqf act, Waqf tribunal, ये शब्द भारत के संविधान में कहीं है ही नहीं है। जो लोग बार बार वक्फ के समर्थन में आ रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, मुझे संविधान का वो पेज बताइए, वो आर्टिकल बताइए जहां पे WAQF Board का प्रावधान है। ये जो WAQF एक्ट बना है, ये सबसे पहले इसको नेहरू जी ने बनाया 1954 में, उसको इंदिरा जी ने मजबूत किया, फिर राजीव गांधी जी ने मजबूत किया, 1995 में नरसिम्हा राव जी ने मजबूत किया और 2013 में मनमोहन सिंह जी ने मजबूत किया। ये पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उसका एक नहीं कई कारण है। इसको मैंने जब चैलेंज किया हुआ है। पहली बात तो भारत में 20 ट्रिब्यूनल चलते हैं, एनजीटी है और भी अलग अलग ट्रिब्यूनल है। भारत में एक ही ट्रिब्यूनल है जो रिलीजन के आधार पर बना हुआ है, बाकी जितने ट्रिब्यूनल हैं वो जेंडर न्यूट्रल है, रिलीजन न्यूट्रल है। वहां पे मतलब आप किसी एक रिलीजन के लिए नहीं बना हुआ, चाहे एनजीटी हुआ, इनकम टैक्स के ट्रिब्यूनल होते हैं, जीएसटी का ट्रिब्यूनल है, और भी ट्रिब्यूनल है, वो किसी एक उसके लिए नहीं बना हुआ है। विमेन कमीशन बना हुआ है, सबके लिए बना हुआ है। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन बना हुआ है, सबके लिए बना हुआ है। ये पहला है जहां पे वक्फ ट्रिब्यूनल बना है केवल वक्फ के लिए। संविधान कहता है राइट टू इक्वलिटी, सब लोग एक समान है, यानी हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख, ईसाई, पारसी, Muslim, Muslim सब समान है।
एग्जैक्टली।
जब सब समान है तो हिंदू के लिए हिंदू बोर्ड क्यों नहीं है, जैन के लिए जैन बोर्ड क्यों नहीं है, बौद्ध के लिए बौद्ध बोर्ड क्यों नहीं है, सिख के लिए सिख बोर्ड क्यों नहीं है, ईसाई के लिए ईसाई बोर्ड क्यों नहीं है, यहूदी के लिए यहूदी बोर्ड क्यों नहीं है, बहाई के लिए बहाई बोर्ड क्यों नहीं है, पारसी के लिए पारसी बोर्ड क्यों नहीं, केवल और केवल मुस्लिम्स के लिए WAQF Board. तो ये संविधान के बिल्कुल संविधान की जो भावना है ना, संविधान दो शब्दों से मिलकर बना है, संविधान, ऐसा विधान जो सबके लिए एक समान हो उसको कहते हैं संविधान। ये तो मतलब एक कम्युनिटी के लिए एक विधान है, बाकी के लिए सबसे अलग। भारत में ऑलरेडी जो अगर कोई दान करना चाहता है, चाहे पारसी डोनेट करना चाह रहा हो अपनी ज़मीन, या क्रिश्चियन करना चाह रहा हो, हिंदू करना चाह रहा हो, जैन, पारसी कोई भी करना चाह रहा हो, उसके लिए उसके लिए बाकायदा चैरिटेबल ट्रस्ट एक्ट है, इंडाउमेंट एक्ट है, चल रहा है, सब अपनी ज़मीन डोनेट करें, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं।
हम्म।
भारत का संविधान कहता है कि जो जमीन का विवाद है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएगा, जूनियर सिविल जज के यहाँ जाएगा। अब बाकी हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख, पारसी, ईसाई के जमीन का डिस्प्यूट तो चलेगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, लेकिन वक्फ का, अगर वो Muslim की जमीन का मामला है तो वक्फ ट्राइब्यूनल में चलेगा।
यस, और इनका इसमें चलेगा वक्फ में।
ठीक है, एक देश में दो विधान चल रहा है, एक देश में दो विधान चल रहा है, इसलिए मैंने इसको चैलेंज किया हुआ है।
ये तो एक देश में दो एक देश दो विधान चल रहे हैं। हाँ,
और जो लोग अभी विरोध कर रहे हैं, अभी हंगामा कर रहे हैं, ये ऑलरेडी आ चुके हैं कोर्ट में, इनके पास कोई दम नहीं है जवाब देने का, कोर्ट में कोई जवाब दे ही नहीं पा रहे, तो इसलिए टीवी के सामने हल्ला कर रहे हैं, पार्लियामेंट में हल्ला कर रहे हैं।
और वैसे तो साफ तौर पे कह रहे हैं कि सरकार की कोशिश है वक्फ की जमीनों को छीन लेने की।
ओवैसी बैरिस्टर हैं, वैसी वकालत की है। मैं पूछ रहा हूं, ये भारत का संविधान लेके पूछ रहा हूं कि मुझे इस पूरे संविधान में एक मुझे वो पन्ना बता दीजिए, एक आर्टिकल बता दीजिए जहां एक शब्द, ट्राइब्यूनल तो छोड़ दो, वक्फ बोर्ड छोड़ दो, बाकी सब छोड़ दो, एक WAQF नाम का शब्द मुझे इस भारत के संविधान में दिखाओ। वक्फ जैसा शब्द कहीं है ही नहीं भारत में।
तो सर इनको इतनी स्ट्रांग कैसे कर दिया गया, इतनी शक्तियां कहाँ से आ गई इनके पास?
केवल और केवल अपीजमेंट के कारण, केवल और केवल तुष्टीकरण के कारण, और इस, इस अब इतनी अनलिमिटेड पावर दिया, खासतौर पे 1995 में इसको बहुत अनलिमिटेड पावर दिया, और 2013 में कांग्रेस की सरकार ने तो पूछे नहीं, मतलब ऐसी शक्ति दे दिया कि तमिलनाडु के एक गांव को कह रहा है ये तो वक्फ की प्रॉपर्टी है, ठीक है, एक 1500 साल पुराने मंदिर को कह रहा है वक्फ की प्रॉपर्टी है, और आज इस इस अनलिमिटेड पावर
हम्म, हाँ, यस। नहीं, ये कहते कैसे हैं कि ये हमारी प्रॉपर्टी है? भाई कुछ इनके पास सिर्फ कहने के लिए कह देते हैं या कुछ पेपर या कुछ होता है, कैसे कह देते हैं?
2000 2013 में जो इसको चेंज किया वक्फ बोर्ड को, उसमें उसमें तो कोई जांचने का कोई तरीका ही नहीं छोड़ दिया कि मतलब वो जिसको भी कह दे, बस ये इतना कह दे यहाँ बाबर का घोड़ा घास खाता था तो वो हो गई वक्फ की प्रॉपर्टी।
हाँ,
वो कह दे यहाँ पे औरंगजेब का जो है कभी यहाँ पे आके कुछ घूमा टहला था, मतलब वही तो कह रहा हूँ।
ये तो ये तो गजब रूल है,
और इस अनलिमिटेड पावर के कारण क्या हुआ कि खेल का मैदान, चारागाह, गोचर जमीन, बंजर जमीन, शादी विवाह के लिए जो गांव देहात में छोड़ा जाता है कि भाई शादी विवाह यहाँ होगा नहीं, पब्लिक प्लेस छोड़ दिया जाता है, वो सारी जमीनों पे कब्जा करता जा रहा है। उत्तराखंड के जंगलों पे कब्जा करता जा रहा है, हिमाचल के जंगलों पे कब्जा करता जा रहा है, मध्य छत्तीसगढ़ के जो ट्राइबल एरियाज हैं जहां उनको बेचारों को पता ही नहीं है कि वक्फ होता क्या है, वो जाके सीधे नोटिस देता, बोले जी एक काम करो, ये वक्फ प्रॉपर्टीज को खाली करो, आदिवासियों से आदिवासियों की जमीन पर कब्जा हो रहा है एकदम।
ये तो गुंडागर्दी चल रही है।
उड़ीसा उड़ीसा में आपका काला हैंडी वाला एरिया वहां के उठा के देख लीजिए। तो ये जो वक्फ बोर्ड है, जहां पे लोग थोड़े कम पढ़े लिखे हैं ना, वहां ज्यादा इसने उत्पात मचा रखा है, वहां पूरी जमीनों कब्जा कर रखा है। बड़े लोगों को नोटिस भेज के वसूली करता है और छोटे लोगों को नोटिस भेज भेज के उनको खाली करा लेता है, उनको पता नहीं। उदाहरण के लिए मैं आपको बताऊं,
तो सही तो अपने देश में वो काम हो रहा है जो चाइना करता है, विस्तारवादी नीति।
मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल बताता हूं। झबुआ जो है वो भोपाल से 700 किलोमीटर दूर है। वक्फ बोर्ड का ऑफिस केवल राजधानी में होता है, तो वक्फ बोर्ड का ऑफिस केवल भोपाल में है। अब ये वक्फ बोर्ड झाबुआ में आदिवासियों के जमीन पर नोटिस भेजता है कि ये जमीन आदिवासी की है। झबुआ के आदिवासी ने कभी झबुआ की लोकल कोर्ट नहीं देखी है, भाई वो आदिवासी है, ट्राइबल है, उसको क्या लेना देना, वो कभी ना थाने जाता है ना तहसील जाता है ना अपने जिले में, कोई उसको लेना देना नहीं, कोई मतलब ही नहीं है।
उसको क्या पता, सही बात है।
अब उसको नोटिस भेजता है, फिर कहता है कि भाई एक काम करो, अगर तुम्हें अपनी जमीन बचानी तो कन्वर्ट हो जाओ।
ओ,
तो WAQF Board अमीरों को नोटिस भेज के एक्सटॉर्शन करता है और ट्राइबल्स को नोटिस भेज के उनको कन्वर्जन करता है। ये धर्मांतरण का धंधा भी कर रहा है, धर्मांतरण का भी धंधा हो रहा है।
धर्मांतरण का धंधा हो गया है।
इसमें कानून में ये भी लिखा हुआ है कि आपने नोटिस निकाल, आपने पेपर में नोटिस दे दिया कि भाई ये जमीन WAQF की है, जिसको अपना जवाब देना है दे। एक महीने के अंदर जवाब नहीं दिया तो वो जमीन WAQF की हो गई। तो होता क्या है कि छोटे छोटे ऐसे ऐसे अखबार में नोटिस देता है जो अखबार कोई पढ़ता ही नहीं है।
ओके, फॉर्मेलिटी के लिए।
भारत में ऐसे अखबार, हाँ फॉर्मेलिटी के लिए, भारत में ऐसे अखबार भी हैं जिनको कोई नहीं पढ़ता, वो केवल ऑफिस में छपते हैं।
हम्म हम्म
तो उस उस ऑफिस में लगवा दिया कि भाई नोएडा का सेक्टर एक, एक, एक सौ इक्यावन का ये जो पार्क है ये पूरा वक्फी प्रॉपर्टी है।
हम्म हम्म
अब वो पेपर किसी ने पढ़ा ही नहीं, पढ़ा ही नहीं, एक महीने बीत गया, उसके बाद अपने नाम करा लेता है।
हम्म हम्म
अनलिमिटेड पावर कैसी है कि डीएम भी WAQF Board के नीचे है।
हम्म
वैसे जो कलेक्टर होता है, डीएम होता है, जिले का मालिक होता है, लेकिन WAQF के मामले में डीएम कुछ नहीं कर सकता।
जी हाँ जी।
WAQF Board अगर कह देगा कि भैया ये जमीन WAQF की है, इसको खाली कराओ, तो डीएम को अपनी फोर्स ले जाके खाली करवाना पड़ेगा। डीएम ये नहीं कह सकता कि नहीं नहीं ये जमीन WAQF की नहीं है।
हम्म
इतना ज्यादा उसको कांग्रेस ने अनलिमिटेड पावर दिया है। और ये दोनों महापाप हुए 1995 में और 2013 में, ये दोनों सरकार कांग्रेस सरकारों ने किया।
2013 में। हम्म तो अश्विनी जी, आपकी बातचीत से एक बात तो बहुत क्लियर हो रही है कि अगर इस तरह से इन्होंने लैंड ली हुई है, इसका मतलब कि ये फिर ये है कि WAQF के पास दुनिया के कई ऐसे देश हैं जितनी पूरी उनकी ज़मीन होगी उससे ज़्यादा तो भारत में WAQF के पास होगी।
देखिए, WAQF के पास अगर आप क्वांटिटी के हिसाब से देखें तो 9 लाख प्रॉपर्टी है, और अगर उसका एरिया देखें तो 10 लाख एकड़ जमीन है। दुनिया के 50 देश ऐसे हैं जिनका एरिया 10 लाख एकड़ से कम है। 50 देशों के एरिया से ज्यादा जमीन हमारे भारत के WAQF Board के पास है। और मैं आपको उदाहरण देता हूं, मालदीव का टोटल क्षेत्रफल 75,000 एकड़ है और भारत में WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन है।
तो अपना अलग देश तो नहीं बनाने की कोशिश कर रही हैं?
सिंगापुर का टोटल क्षेत्रफल 1,80,000 एकड़ है और भारत के पास WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। बहरीन का क्षेत्रफल 1,90,000 एकड़ है, WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। हांगकांग का क्षेत्रफल 2,75,000 एकड़ है, WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। डेनमार्क के पास 3,45,000 एकड़ जमीन, WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन। फिनलैंड के पास 3,90,000 एकड़ जमीन, WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन। मॉरिशस के पास 5 लाख एकड़ जमीन, WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन, यानी मॉरिशस का दुगुना जमीन भारत WAQF Board के पास है। लग्जमबर्ग के पास 6 लाख एकड़ जमीन, साइप्रस के पास 8 लाख एकड़ जमीन, जॉर्जिया के पास 9 लाख एकड़ जमीन और WAQF Board के पास 10 लाख एकड़ जमीन।
दस लाख एकड़ जमीन।
तो दुनिया के 200 देशों में से 50 देशों का जो एरिया है उससे ज़्यादा जमीन भारत के अंदर WAQF Board के पास है। सरकार के बाद सबसे जो ज़्यादा जमीन है वो WAQF Board के पास है। और अब कहते नहीं, संविधान कहता है रिलीजन के आधार पे कोई बोर्ड नहीं बनेगा, रिलीजन के आधार पे कोई ट्रिब्यूनल नहीं बनेगा।
हाँ।
रिलीजन के आधार पे बोर्ड बना है, रिलीजन के आधार पे ट्रिब्यूनल बना है। सबसे बड़ी बात ये ये WAQF Board का जो कॉम्बिनेशन क्या है कि WAQF Board में एक एमएलए होगा, वो Muslim होगा, WAQF Board में एक एमपी होगा, Muslim होगा, WAQF Board में एक आईएएस ऑफिसर होगा, वो Muslim होगा, WAQF Board में एक टाउन प्लानर होगा, इंजीनियर होगा, वो भी Muslim होगा, WAQF Board में एक एडवोकेट होगा, वो भी Muslim होगा, WAQF Board में एक मुतवल्ली होगा, स्वाभाविक सी बात है Muslim होगा, WAQF Board में एक स्कॉलर होगा, वो भी Muslim होगा।
Muslim होगा, तो सभी तो Muslim है ना फिर तो।
तो सात के सात तो मेंबर्स Muslim होंगे, और लेकिन उनका जो वेतन भत्ता, गाड़ी, बंगला, उनका जो खर्चा है वो WAQF Board नहीं देगा, उसको भारत सरकार देगी। यानी हमारे आपके टैक्स के पैसे से, जो कॉमन मैन है, जो जीएसटी दे रहे हैं, इनकम टैक्स दे रहे हैं, उसके पैसे से WAQF Board चल रहा है।
नहीं तो सर एक बात मुझे बताइए, जब कॉन्स्टिट्यूशन में जिक्र नहीं है तो फिर भारत सरकार दे क्यों रही थी पैसा?
भारत में
टैक्स पेयर्स को तो बेवकूफ बनाने वाली बात हो गई ना कि वहां से उठाओ पैसा दो। भाई अगर बोर्ड इंडिविजुअल तौर पर रन कर रहा है तो उसके पास भी तो फंड आ रहे होंगे। 200 करोड़ रेवेन्यू आ रहा है ये बताते हैं, इससे कई गुना ज्यादा होना चाहिए, एक देश के बराबर जमीन है। तो फिर तो क्यों पैसा दे टैक्स पेयर, क्यों पैसा दे?
नहीं नहीं, ये तो बहुत कम बताते हैं। अच्छा, और एक इंटरेस्टिंग आप देखो, भारत में बत्तीस WAQF Board चल रहे हैं टोटल, अट्ठा स्टेट वाइज।
हाँ, स्टेट वाइज
बत्तीस WAQF Board में किसी एक भी WAQF Board में, बाकी और तो छोड़िए, Muslim महिला भी नहीं है,
अपनों का ये वो नहीं कर रही थी।
मतलब सारे के सारे पुरुष। और उसमें भी ज्यादातर WAQF Board का कॉम्बिनेशन उठा के देखिए तो पर्टिकुलर, मतलब एक मुस्लिम्स में भी एक कम्युनिटी है, ऐसा नहीं वो इंक्लूसिव है कि सब लोग हों। हमारा ये कहना है कि जब भारत में एक संविधान कहता है एक देश एक विधान होना चाहिए, तो WAQF Board के लिए अलग से अलग से क्यों चलना चाहिए? आप यूनिफॉर्म एंडाउमेंट कोड बनाइए, आप यूनिफॉर्म ट्रस्ट कोड बनाइए, यूनिफॉर्म चैरिटी कोड बनाइए। हिंदी में कहते हैं एक देश एक संपत्ति संहिता, एक देश एक धर्मस्थल संहिता, एक देश एक दान संहिता। जिसको जिसको दान करना है सबका रजिस्ट्रेशन एक जगह होगा, सबके मुकदमों का विवाद एक होगा। ऐसा क्यों होना चाहिए कि अगर हिंदू के अगर मठ मंदिर की ज़मीन का विवाद है वो तो कोर्ट में चलेगा?
और इतनी शक्तियां तो हिंदुओं में जो हमारे जो ये है अपने, अगर आप देखेंगे संगठन, उनके पास नहीं है,
नहीं नहीं, भारत के WAQF Board के पास, पहली बात तो भारत के WAQF Board जैसा, WAQF एक्ट जैसा कानून पूरी दुनिया में नहीं है।
कहीं है ही, पूरी दुनिया में नहीं है, सऊदी ओमान में नहीं है।
वक्फ ना अबू धाबी, ना अरब, ना दुबई, ना कुवैत, कहीं नहीं है, गल्फ कंट्रीज में नहीं है। और एक बात मैं बहुत गंभीरता के साथ कह रहा हूँ, WAQF Board जो काम कर रहा है ना, वो अन इस्लामिक काम कर रहा है, अन कुरानिक काम कर रहा है। ये पूरी गंभीरता के साथ बता रहा हूँ। Kuwait, Abu Dhabi, Dubai, Bahrain, ऐसे बहुत सारे इस्लामिक कंट्री हैं, और वहाँ जहाँ से इस्लाम शुरू हुआ वहाँ पे एक भी मज़ार नहीं है, क्योंकि मज़ार बनाना, मज़ार पे जाना अन इस्लामिक है, अन कुरानिक है, हराम है। दरगाह बनाना, दरगाह पे जाना अन इस्लामिक है, अन कुरानिक है, हराम है। इसलिए पूरे के पूरे गल्फ कंट्रीज में, अरब देशों में आपको एक भी मज़ार नहीं मिलेगी, एक भी दरगाह नहीं मिलेगी। पक्का कब्रिस्तान बनाना हराम माना गया है, इसलिए पूरे के पूरे गल्फ कंट्रीज में आपको पक्का कब्रिस्तान नहीं मिलेगा। और भारत में आप देखिए मज़ारें बनती जा रही हैं, दरगाहें बनती जा रही हैं और उसको वक्फ प्रॉपर्टी घोषित किया जा रहा है। तो एक तरीके से मज़ार बना बना के, दरगाह बना बना के वहाँ पे वक्फ बोर्ड अपना एरिया बढ़ाता जा रहा है, बढ़ाता जा रहा है, कोई कुछ कर नहीं रहा है, जबकि वो अनकुरानिक है, अन इस्लामिक है, इस्लाम में उसका कोई स्थान नहीं है।
और उसके नाम पे कोई कुछ करेगा नहीं। एग्जैक्टली। हाँ, क्योंकि धर्म से जोड़ दिया ना सर, धर्म से जोड़ दो उसके बाद कोई क्या ही करेगा।
नहीं नहीं नहीं, आ, सबसे बड़ी बात यह कि इस्लाम में कहा कहते हैं ना ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब अल्लाह के अलावा और किसी की इबादत हो नहीं सकती।
हाँ।
बुत परस्ती हराम है।
हम्म।
बुत परस्ती हराम का मतलब मंदिर भी जाना हराम, किसी के समाधि स्थल पे जाना हराम।
हम्म।
तो जब किस मंदिर जाना हराम हुआ तो मज़ार पे जाना हलाल कैसे हो गया, फिर मज़ार में जाना जायज़ कैसे हो गया? तो आप इसीलिए देखिए, मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। यहाँ पे जी ट्वेंटी का सम्मेलन चल रहा था, सारे राष्ट्राध्यक्ष आए थे, सब लोग गांधी जी के समाधि स्थल पे गए, लेकिन अरब के किंग अरब के किंग नहीं गए थे।
नहीं गए।
क्यों? क्योंकि वो जो गांधी की समाधि स्थल, जिसको हम समाधि स्थल कहते हैं, वो उसको मज़ार मानते हैं या उसको दरगाह मानते हैं या किसी व्यक्ति का वहाँ पे है ना, इसलिए मानते हो। तो मज़ार दरगाह ये तो इस्लाम में हराम है। पता नहीं वक्फ बोर्ड इसको कैसे प्रमोट कर रहा है और Muslim उसका समर्थन कर रहे हैं। कायदे से तो इसके खिलाफ फतवा आना चाहिए।
नहीं तो फिर ये तो बात है ना कि आप अपने धर्म में लिखी हुई बातों को नहीं मान रहे हैं, तो फिर ये धर्म को आगे बढ़ाना और उसकी बातों को इम्पोर्टेंस देना कैसे हो गया, और इनका विरोध क्यों नहीं हुआ कभी?
भाई बड़ी सीधी सी बात है, कुरान अलग अलग है नहीं, हाँ। कुरान वही है जो अरब में है, भारत में है, और वास्तव में इस्लाम वहीं से शुरू हुआ। तो वहाँ पे जो अथॉरिटी है, वहाँ पे जो कस्टम है, वहाँ पे जो ट्रेडिशन है, आपको उसी को तस्लीम मानना पड़ेगा। यहाँ यहाँ तो नहीं कह सकते कि भैया हम जो मान रहे हैं वो ठीक है।
तो सर इतने सालों में किसी ने आवाज़ क्यों नहीं उठाई? भाई हम मैं कह रही हूँ चलिए कुछ कुछ लोग होंगे जिनको वक्त से हो सकता है फायदा हो रहा हो, वो इसलिए ना उठाना चाहे, बाकी लोग वो क्यों चुप थे? बाकी मुसलमान क्यों चुप थे?
बा, बाकी लोगों को जानकारी का भी अभाव है, जो बोलना चाहते हैं उनका मुंह बंद करा दिया जाता है। बहुत पावरफुल बॉडी हो चुकी है, नेताओं का इसमें बहुत बड़ा खेल है और पैसे खूब आ ही रहे हैं। भाई दस लाख पावरफुल बॉडी बना दिया गया।
तो पावरफुल बॉडी तो बनाया गया ना, वक्फ तो इसलिए रखा गया कि भाई जो मुस्लिम्स हैं इनके इनको एक राइट डायरेक्शन में चीज़ें मिलती रहें, इनका हित होता रहे, जो इन्होंने मकसद रखा था
नहीं नहीं, मैं मैं इसको क्लियर कर दूं। वक्फ का मतलब क्या होता है? दान करना, ठीक है, दान करना।
दान करना।
तो दान तो सब करते हैं। बहुत सारे हिंदू जिनके बच्चे बच्चे नहीं होते हैं वो अपनी ज़मीन मंदिर के नाम पे दान करते हैं, धर्मशाला बनाने के लिए दान करते हैं, बाकी अलग अलग कामों के लिए दान करते हैं। तो ऐसा थोड़ी कि हिंदू दान नहीं करते, हिंदू भी दान करते हैं, क्रिश्चियन भी दान करते हैं, पारसी भी दान करते हैं, ईसाई भी दान। तो बाकी सब लोगों को दान करने के लिए ऑलरेडी एक आपके पास चैरिटी एक्ट है, ट्रस्ट एक्ट है, सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट है, और वहाँ बाकायदा रजिस्ट्रेशन होता है। आप जाइए अपना रजिस्ट्रे तहसील क्या तहसीलदार के यहाँ जाइए या एसडीएम के ऑफिस में जाइए और बताइए कि मैं अपनी ये दस एकड़ ज़मीन इस मंदिर के नाम डोनेट कर रहा हूँ, एक मैं यहाँ धर्मशाला बनाऊंगा, एक हॉस्पिटल बनाऊंगा, जो भी करूंगा, चैरिटी करूंगा, गरीब बच्चों के लिए कुछ करूंगा, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो नेहरू जी को क्या पड़ी थी कि और किस देश से उन्होंने सीखा मुझे समझ में नहीं आ रहा, किस देश को उन्होंने आइडिया लिया कि उन्होंने एक अलग से WAQF Board ही बना दिया, WAQF एक्ट बना दिया और बाद में उनके जो नीचे वाले आए वो एक के बाद एक उसको मजबूत करते चले गए। मेरा ये मानना है ये खत्म होना चाहिए, बिल्कुल इसकी कोई ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, एक ये ये एक और बात जो वैसे हो हल्ला कर रहे हैं कि सरकार की नीयत हथियाने की है ज़मीन, उनके ऊपर तो माधवी लता जो उनके खिलाफ चुनाव लड़ी थी उन्होंने साफ तौर पे कह दिया था कि इन्होंने WAQF की ज़मीनों पर कब्जा कर रखा है।
देखिए, पहली बात मैं आपको बताऊं कि WAQF Board जो है केवल हिंदुओं की ज़मीन पे कब्जा नहीं किया है, WAQF Board ने बहुत सारे Muslims की ज़मीन पे कब्जा कर लिया है। जो गरीब है ना Muslim, वो भी परेशान है। मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूं जिनके केस जबलपुर हाईकोर्ट में चल रहे हैं, जयपुर हाईकोर्ट में चल रहे हैं, आपके अलग अलग राज्यों में अलग अलग हाईकोर्ट में पिटीशन फाइल किए।
तो ये फिर कैसे अधिकारों की मुस्लिमों की बात करते हैं जब ये खुद जमीन पर कब्जा कर रहे हैं ओवैसी?
मैं आपको बड़े जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, जब मैंने ये WAQF Board को चैलेंज किया, मेरे पास सौ से ज़्यादा Muslims के फ़ोन आए कि आपने बहुत अच्छा काम किया। और आज भी जब ये सुना, ये आया कि भाई पार्लियामेंट में बिल आ रहा है, तो मेरे पास दुनिया भर के फ़ोन आ रहे हैं। बूंदी से फ़ोन आ रहा है स्थान में, इधर से अलवर से फ़ोन आया है।
मतलब मुसलमान खुश हैं, मतलब ये ओवैसी जो बात कह रहे हैं कि नहीं नहीं मुस्लिमों के लिए देखिए अहित हो जाएगा धर्म में, आप वो ये कह रहे हैं कि वो यहाँ पे संविधान ले आ रहे हैं, कह रहे हैं संविधान में आप बदलाव कर रहे हैं, ये गलत कर रहे हैं, जब संविधान में कहीं जिक्र नहीं है।
हाँ, खुश है वो, कह रहे नहीं नहीं, अरे मैं यही तो कह रहा हूं कि मैं ओवैसी साहब को चैलेंज करता हूं, इस भारत के संविधान में एक बार वो मुझे WAQF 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 शब्द दिखा दे, ट्रिब्यूनल और बोर्ड और बाकी सब तो छोड़ो, केवल WAQF ये चार अक्षर मुझे भारत के संविधान में दिखा दे, मैं मान लूंगा ओवैसी जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं।
नहीं, वो ये कह रहे हैं, एग्जैक्टली लाइन में बताती हूँ, ये संविधान में दिए धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर प्रहार है। तो संविधान में तो कहा नहीं गया, तो ये तो लोगों को गलत गलत मिसगाइड करना है ना।
हाँ नहीं ठीक है, नहीं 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 उसको भी उसको एक्सप्लेन कर दें।
वो क्या है, उसका क्या मतलब?
आर्ट वो बार बार आर्टिकल 25 पे झूठ बोलते रहते हैं, मिसलीड करते हैं। हाँ। पहली बात तो संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, जगह कब्जा करने का अधिकार नहीं है। संविधान में सच बोलने का अधिकार है, संविधान में झूठ बोलने का अधिकार नहीं है।
नहीं तो फिर एक बात मुझे बताइए ना, अगर आप ये बात कह रहे हैं धार्मिक स्वतंत्रता की आज़ादी की बात करते हैं, आप वर्शिप एक्ट की बात करते हैं, तो फिर जो ये कोर्ट दे रहा है जिसमें हमने ज्ञानव्यापी को लेकर दिया, अयोध्या को लेकर दिया, तो फिर इसमें क्यों ये कहते हैं कि नहीं गलत कर दिया?
ओवैसी के साथ अच्छी बात यह है कि वो पढ़े लिखे हैं, संविधान जानते हैं, कानून जानते हैं, और ओवैसी ये भी जानते हैं कि Muslim समाज में ज़्यादातर लोग कानून को नहीं समझते, संविधान को नहीं समझते। चूँकि दाढ़ी वाढ़ी ओवैसी साहब बढ़ा लिए हैं तो वो भी मानते हैं कि वो जो कहेंगे सब उसको बड़े ध्यान से सुनेंगे, मानेंगे, देखेंगे। भाई ओवैसी साहब देखिए हमेशा टोपी लगा के रखते हैं, दाढ़ी बना के, दाढ़ी बढ़ा के रखते हैं, तो उन्होंने इसलिए किया हुआ कि उनकी बात सब सुनते रहें। वो ओवैसी साहब की नब्बे परसेंट बातें झूठ होती हैं। और मैं आपको कह रहा हूं कि कभी भी आप किसी भी मुद्दे पे आइए, हमारे साथ ओवैसी को बैठा लीजिए।
हम्म।
एक बार मैं ओवैसी जी को खुली चुनौती देता हूं, एक बार आए वो मुझसे प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट पे बहस कर लें, WAQF एक्ट पे बहस कर लें, माइनॉरिटी कमीशन पे बहस कर लें, वो जिस ट्रिपल तल, तीन तलाक, हलाला, मुता, मिस्यार पे बहस कर लें, तहर्रुस पे बहस कर लें, चार शादी पे बहस कर लें, वो जिस पे बहस करना है, और फ्रीडम ऑफ रिलीजन पे बहस कर लें।
लेकिन उनकी तो जो सुई है वो इसी पर अटकती है जो आपने भी जिक्र किया
मैं कहता हूँ ना, वो फ्रीडम ऑफ जो रिलीजन की बात करते हैं वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है subject to public order, health and morality. आपकी आज़ादी वहीं तक है जहां पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब नहीं होगा। आपकी आज़ादी किसी, आप इमोरल काम नहीं कर सकते, आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम नहीं कर सकते, आप किसी की संपत्ति नहीं ले सकते।
मतलब किसी की संपत्ति थोड़ा ना ले लेंगे आप।
और फ्रीडम ऑफ रिलीजन में ये कहाँ लिखा हुआ है कि आप पार्कों पे कब्जा कर लोगे, जंगल पे कब्जा कर लोगे, सड़क के किनारे कब्जा कर लोगे, रेलवे लाइन के किनारे कब्जा कर लोगे।
Yes, this is important point.
संविधान में ये कहाँ लिखा हुआ है फ्रीडम ऑफ रिलीजन पे आप मजार बनाओगे? संविधान में ये कहाँ लिखा है फ्रीडम ऑफ रिलीजन पे दरगाह बनाओगे? अच्छा छोड़ो, संविधान तो छोड़ो, वो तो कुरान को मानते हैं ना। मैं तो ओवैसी साहब को चैलेंज करता हूं कि आप आप कुरान में एक जगह मुझे मजार दिखा दीजिए, एक जगह दरगाह दिखा दीजिए, बाकी तो छोड़िए। मैं ओवैसी साहब को बड़ी जिम्मेदारी के साथ, हमारे बड़े भाई हैं, उनको बड़ी विनम्रता से चैलेंज करता हूं कि भारत के संविधान में वक्फ तो है नहीं, वो तो आप ढूंढ भी नहीं पाओगे। मैं तो आपको कह रहा हूं कुरान में आप,
तो ये बार बार संविधान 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 ये रटते क्यों रहते हैं? क्या ये कहें कि संविधान को ये ये जो एक्चुअल भाई राइट दिया है देश को, संविधान में हर नागरिक के लिए अधिकार है, क्योंकि उसका ही उसको ही इन्होंने हथकंडा अपना लिया अपने लिए।
मैं तो कह रहा हूं कि संविधान में न Waqf Board की बात है, न हिंदू बोर्ड की बात है, न जैन बोर्ड की बात है, न सिख बोर्ड की बात है, न बहाई बोर्ड की बात है।
इनको क्या दोबारा संविधान पढ़ना चाहिए?
इनको पढ़ना चाहिए भारत इन, इन, नहीं नहीं, संविधान वो पढ़े हुए हैं।
अश्विनी जी क्लास लगाने वाले हैं, मुझे लगता है कि आप एक स्पेशल क्लास लगाएंगे संविधान की कि आइए ओवैसी जी मैं आपको बताता हूं कि क्या है संविधान।
मैं आपके माध्यम से ओवैसी जी को कह रहा हूं कि एक बार आए, मैं उनको संविधान की इंटरप्रिटेशन करके बताऊंगा एकदम।
मतलब अश्विनी जी की पाठशाला।
मैं ओवैसी जी को खासतौर पे, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बाकी पर्सनल लॉ बोर्ड और जमीयत उलमियत में लोग उतनी संविधान की बात नहीं करते, बार बार वो करते हैं और वो बैरिस्टर हैं, वो बाहर से पढ़ाई वढ़ाई करके आए हैं, मेरे को नहीं लगता वो कौन सकता।
ये जस्टिफाई करने की कोशिश तो नहीं है कि मैं अपनी बात को अगर कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए कहूंगा तो और स्ट्रांग होगी, लोग विश्वास कर लेंगे।
मैं मैं भारत के फिर से ओवैसी से पूछ रहा हूं, ओवैसी जी भारत के संविधान में WAQF वक्फ का शब्द कहाँ लिखा है वो बताइए। और ओवैसी जी से दूसरा सवाल पूछ रहा हूं, होली कुरान में मज़ार और दरगाह कहाँ लिखा हुआ है मुझे पढ़ के दिखा बताइए, किस सूरा में लिखा हुआ है?
ओवैसी जी इंतजार रहेगा मुझे, अश्विनी जी जो बोल रहे हैं इस पर आप भी जवाब दें। एक बात और मैं कह रही हूँ, देखिए ये ओवैसी तो कह ही रहे हैं, लेकिन ये जो Muslim पर्सनल लॉ बोर्ड है ये भी कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं, जो हितधारक है, इन्होंने अपना हितधार हितधारक खुद को कह रहे हैं, सरकार को उनसे बात करनी चाहिए।
पहली बात तो ये पर्सनल लॉ बोर्ड का इतिहास समझ लीजिए। पर्सनल लॉ बोर्ड 1973 में बनाया गया एक एनजीओ है, उसकी स्थिति वही है जो बाकी एनजीओ की है। भारत में 25 लाख एनजीओ चल रहे हैं, उसी में एक एनजीओ है जिसका नाम है All India Muslim Personal Law Board. ऐसे कल को एक हिंदू पर्सनल लॉ बोर्ड बना लें तो हम क्या हिंदुओं के ठेकेदार हो जाएंगे क्या? कोई एक जैन पर्सनल लॉ बोर्ड बना ले तो पूरे देश के जैन का ठेकेदार हो जाएगा क्या? कोई एक बौद्ध पर्सनल लॉ बोर्ड बना ले तो सारे बौद्धों का ठेका उसके पास आ जाएगा क्या?
कोई एक जो है अपना पारसी यहूदी पर्सनल लॉ बोर्ड बना ले तो सारे यहूदियों को ठेका उसके पास आ जाएगा क्या? अरे भैया, भारत संविधान से चलता है। मैं इसलिए कहता हूं, चूंकि इस पर्सनल लॉ बोर्ड की इतनी अहमियत दे दी गई, इतनी अहमियत दे दी गई कि धीरे धीरे वो समाज में ऐसा दिखने लग गया कि ये तो कोई सामाजिक संगठन है, या ये कोई धार्मिक संगठन है, या ये कोई बहुत बड़ा क्रांतिकारी संगठन है।
हाँ।
ना वो सामाजिक संगठन, ना वो धार्मिक संगठन, वो सोसाइटी रजिस्ट्रेशन के अंतर्गत रजिस्टर किया हुआ है एक एनजीओ।
मगर आप ये कह रहे हैं कि जो तुष्टिकरण की राजनीति है,
रजिस्ट्रेशन किसने कराया? रजिस्ट्रेशन किसने कराया? इंदिरा जी ने। ये पर्सनल लॉ बोर्ड 1973 में इंदिरा जी ने बनवाया था। और किस लिए बनवाया था? केवल अपनी अपीजमेंट की पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाए।
यस, मैं ये कह रही हूँ कि जो तुष्टिकरण की राजनीति उसकी वजह से ये जो बोर्ड हैं ये स्ट्रांग हुए, और अब जो मोदी सरकार इनके अगेंस्ट एक्शन ले रही है, वो कहूँ कि वो रियलिटी होगी, लोगों को अब अधिकार उनके मिलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
Muslim समाज में ही महिलाओं की खासतौर पर बात करें, अब उनको उनके सही अधिकार मिलने वाले।
देखिए, एक मैं बता दूं, मोदी जी जो काम कर रहे हैं बिल्कुल भारत के संविधान की स्पिरिट में कर रहे हैं। योगी जी जो काम कर रहे हैं बिल्कुल भारत के संविधान की स्पिरिट में कर रहे हैं। वास्तव में संविधान इफेक्टिवली लागू होना शुरू हुआ है 2014 के बाद से। उसके पहले कांग्रेस ने 50 से ज़्यादा अनकॉन्स्टिट्यूशनल कानून बनाए हैं। और मैं आपको श्वेता जी बता रहा हूं, कांग्रेस के 25 कानूनों को तो मैंने चैलेंज किया है। अरे माइनॉरिटी कमीशन एक्ट मैंने चैलेंज किया, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट मैंने चैलेंज किया, Waqf Board को मैंने चैलेंज किया, 2004 का माइनॉरिटी एजुकेशन एक्ट मैंने चैलेंज किया हुआ है। कांग्रेस के 50 25 कानूनों को मैंने चैलेंज किया हुआ है, सारे के सारे अनकॉन्स्टिट्यूशनल। कोर्ट ने बाकायदा एक्सेप्ट किया है, सरकार को नोटिस जारी हुआ है। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं, अगले पांच साल के अंदर ये जितने संविधान विरोधी कांग्रेसी कानून सब खत्म होंगे, एक एक करके सब खत्म होंगे।
तो आप ये कह रहे हैं कि कांग्रेस चूंकि हमेशा संविधान बचाओ की बात करती है, राहुल गांधी संविधान लेकर के हाथ में चलते हैं, तो आप ये मान के कह रहे हैं कि चूंकि देखिए कॉन्स्टिट्यूशन देश के हर एक आदमी को नहीं पता है, नहीं पता है, इसका फायदा इन लोगों ने उठाया अपनी अपीजमेंट की पॉलिटिक्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए।
एक कहावत है ना, चोर मचाए शोर। वास्तव में संविधान की धज्जियां तो ये लगातार उड़ा रहे हैं, 1950 से उड़ा रहे हैं। उन्नीस सौ चौवन में जब संविधान सभा बन गई, बोला सबके लिए कानून होना चाहिए, तो नेहरू जी की क्या ड्यूटी थी कि अठारह सौ बहत्तर का क्रिश्चियन मैरिज एक्ट खत्म करते, उन्नीस सौ छत्तीस का पारसी मैरिज एक्ट खत्म करते, उन्नीस सौ सैंतीस का शरीयत एक्ट खत्म करते और भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करते।
तो क्या अब इस दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं जो ये सरकार काम कर रही है?
बिल्कुल आगे बढ़ना चाहिए, सरकार बढ़ रही है, सरकार के मैनिफेस्टो में है, हमें पूरा विश्वास है मोदी जी बहुत जल्दी भारत में एक one nation one civil code लागू करेंगे। जैसे ये WAQF एक्ट के स्थान पे one nation one property code हो जाएगा, ऐसे ही जो अलग अलग अपने पर्सनल लॉ चल रहे हैं, पारसी का अलग, जय अपना क्रिश्चियन का अलग, मुस्लिम्स का अलग, ये सब खत्म करके भारत में one nation one civil code होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। मैनिफेस्टो में भी है, संसद में पहले प्रधानमंत्री जी कह चुके हैं, हमें पूरा भरोसा है बहुत जल्दी लागू होगा।
नहीं तो हम क्या इसको जो अभी सरकार कदम उठा रही है, क्या इसको हम इससे जोड़ करके देखें कॉमन सिविल कोड से,
उसी दिशा में आगे बढ़ रहा है। देखिए क्या है कि जब हम वन नेशन वन लॉ की बात करते हैं तो वन नेशन वन लॉ का मतलब केवल यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं हुआ। वन नेशन वन लॉ का मतलब one nation one police code, one nation one tax code, one nation one education code, one nation one endowment code, one nation one property code, one nation one civil code, one nation one population code. तो भारत का संविधान क्या?
मतलब भारत एक है और उसमें जो भी चीजें होंगी वो एक ही होंगी,
हाँ, भारत भारत ये कहता है कि लद्दाख से लक्षद्वीप और कच्छ से कामरूप तक जो कानून बनाओ सबके लिए एक बनाओ, अलग अलग मत बनाओ, रिलीजन के आधार पे मत बनाओ।
अलग अलग कुछ नहीं। अच्छा, एक बात और मैं जा, जानना चाहती हूँ, सोशल मीडिया पे एक और बात की चर्चा चल रही है कि देखिए अब क्या है, जो WAQF Board है उसको उनकी जो भी प्रॉपर्टी है उनको बाकायदा रजिस्टर कराना होगा कोर्ट में। तो क्या ये लगे लगता है कि किसकी बात चल रही है सोशल मीडिया पे कि इनके हाथों से ज़मीन निकल जाएगी, आपको रजिस्टर कराना पड़ेगा?
नहीं, उनके यहां से जमीन क्या निकलेगी? स्वाभाविक सी बात, जो अवैध कब्जा कर रखा है उसको छोड़ना पड़ेगा। आप कह रहे हैं निकल जाएगी, मैं तो कह रहा हूं अवैध कब्जा कर रखा है उसको छोड़ना पड़ेगा।
मुझे एक बात बताइए कि ये इन जो सरकार ने एक स्टेप उठाया है, इसके बाद इनसे जो ज़मीनें खाली कराना कितना चैलेंज होगा?
नहीं नहीं, कोई भी काम देखिए, चूंकि ये पेड़ उन्नीस सौ चौवन में लगा था, अब इसको ठीक करने का काम 2024 में हो रहा है, तो आपके 70 साल बीत चुके हैं, तो पेड़ थोड़ा मजबूत हो गया है। तो जब पेड़ मजबूत हो जाता है तो उसको काटना, उसको छांटना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन असंभव नहीं है। जब ये सरकार आर्टिकल 370 खत्म कर सकती है, 35 ए खत्म कर सकती है।
वक्फ की बारी पाँच अगस्त के लिए ही तय थी।
मेरा ये मानना है कि WAQF Board अब खत्म होगा, अब इसको कोई बचा नहीं पाएगा।
इतिहास इतिहास हो रहा है।
अब WAQF Board इतिहास हो गया, जैसे 35 ए इतिहास हो गया, थ्री थ्री सेवेंटी इतिहास है, ऐसे WAQF Board अगर ये जिंदा भी रहेगा तो अब इसके पास वो शक्ति नहीं रहेगी जिसके दम पे ये तमिलनाडु के 1500 साल पुराने मंदिर पे कब्जा कर रहा था। WAQF Board अमीरों को नोटिस भेज भेज के वसूली करता है, गरीबों को नोटिस भेज भेज के उनको कन्वर्जन करता है। वो गरीब बेचारा आदिवासी ट्राइबल जब सुनता है उसकी ज़मीन जाने वाली है तो पूछता है अच्छा क्या करूं, बोले कन्वर्ट हो जाओ बच जाएगी। ये खेल भी चल रहा है, ये बहुत बड़ा खेल चल रहा है, इस पर लोगों का ध्यान नहीं गया है। और ट्राइबल एरिया में खूब काम हो रहा है। आप आप ये देखिए, आपके हिमाचल के जंगल के जंगल कब्जा होते चले जा रहे हैं। हिमाचल में जंगल,
और ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि सब देख रहे हैं, सब देख रहे हैं और कोई कुछ नहीं कर रहा।
उत्तराखंड में उत्तराखंड में धामी सरकार ने सैकड़ों की संख्या में मजारें तोड़ी हैं।
हाँ, असम में भी हुआ।
क्यों तोड़ी? असम में भी हुआ। और मैं तो कह रहा हूं पूरे देश की सरकारों को मजार दरगाह तोड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि मजार और दरगाह अन इस्लामिक है, अन कुरानिक है, इस, और इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं है। कुरान में कहीं मजार दरगाह बनाना, मजार दरगाह पे जाना, इसको हराम माना गया है। फिर भी
तो एक बात बताइए, आप ये इतने स्ट्रांगली कह रहे हैं, तो जो Muslim धर्मगुरु टीवी पर आकर इतना ज्ञान देते हैं, वो अपनी कौम को क्यों नहीं बताते हैं कि उन्हें धर्म का पालन कैसे करना चाहिए?
देखिए, वो तो मजार दरगाह के लाभार्थी है ना, जैसे बहुत सारी योजनाओं के लाभार्थी होते हैं ना, तो ये जो धर्मगुरु हैं ये उसके लाभार्थी हैं। मैं यही तो पूछ रहा हूँ, बहुत विनम्रतापूर्वक पूछ रहा हूँ, चलिए ठीक है, हमें बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं, हमें किताब, हमें संविधान का ज़्यादा ज्ञान है, हमें कुरान का कम ज्ञान है। मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि जो अपने आप को Muslim धर्मगुरु कहते हैं, वो कुरान में से मुझे वो सूरा बताएं, वो आयत बताएं जहां ये लिखा है कि मज़ार बनाना चाहिए और मज़ार पे जाना चाहिए, दरगाह बनाना चाहिए, दरगाह पे जाना चाहिए। वो कुरान का वो आयत बताएं जहां ये लिखा हुआ है कि मरने के बाद पक्का कब्रिस्तान बनाना चाहिए। भाई हमने तो ये जो सुना है कि अरब में बड़े बड़े शेख जो सोने चांदी के प्लेट में और सोने के चम्मच से खाना खाते हैं, उनकी भी उनकी भी कब्र पक्की नहीं होती, वो भी रिसाइकिल होती रहती है। तो भारत में पक्का क्यों हो रहा है?
तो जमीन हथियाने का तरीका भी होगा ना ये तो।
इसलिए मैं कह रहा हूं कि WAQF Board केवल संविधान विरोधी नहीं है, WAQF Board इस्लाम विरोधी भी है।
तो आपको लगता है कि लोगों की आंखें खुलेंगी? इतना सच आपने चूंकि बताया सबका, ये Muslim जो एक तरह से कहूँ कि माइनॉरिटी की जो बात रखते हैं, अपने अधिकारों की जो चिंता करते हैं, इनको खुद बोलना पड़ेगा, खुल करके सामने आएंगे।
देखिए, इसके लिए तो मैं जो सामने हमारे बैठे हुए हैं आप सबसे आग्रह कर रहा हूं, इस वीडियो को अपने फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, अपने फेसबुक पे हर जगह डालिएगा ज़रूर। इस विषय को जन जन तक पहुंचाना ज़रूरी है। केवल हिंदू के बीच में नहीं, जैन, बौद्ध, सिख के बीच नहीं, Muslim भाइयों के बीच में इसको पहचाना ज़रूरी है कि WAQF Board की करतूत क्या है, WAQF Board बना कैसे है, ये काम क्या कर रहा है, ये WAQF Board संविधान विरोधी है, WAQF Board इस्लाम विरोधी है, WAQF Board कुरान विरोधी है। ये सब बातें जन जन तक पहुँचे, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इस वीडियो को अधिक से अधिक पहुँचाइएगा।
अच्छा, ये देखिए, जो Muslim बुद्धिजीवी हैं ये ये भी कह रहे हैं कि हाँ भाई ऐसा बदलाव हुआ है, इसकी बात हम कर रहे हैं। ये मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो रियलिटी जानते हैं। वो कहते हैं कि गलत है भाई, ज़मीन आपने कैसे ले ली, छोड़िए ज़मीन को। तो इसको भी तो उनको समझना चाहिए WAQF Board को, जो इतने हितैषी और इतने हिमायती बनते हैं।
बड़ी सीधी सी बात है, मान लीजिए कोई महिला है, ठीक है, उसके बच्चे नहीं हुए, अब वो महिला चाह रही है कि भाई अपनी ज़मीन अपने भतीजे को दे दे, वो महिला चाह रही है अपनी ज़मीन अपने भांजे को दे दे, वो महिला चाह रही है अपनी ज़मीन अपनी देवर को दे दे, तो ये WAQF Board कौन होता है उसकी ज़मीन को कब्जा करने वाला?
हाँ,
मैं ये तो पूछ रहा हूँ। मान लीजिए किसी Muslim बहन को बच्चे नहीं हुए, और चलो अब मान लो हम कह रहे हैं बेटा नहीं हुआ, बेटी हुई, तो उस महिला को अधिकार होना चाहिए कि अपनी ज़मीन अपने घर अपने जमाई को दे दे, अब वो ज़मीन अपने दामाद को दे दे।
बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
तो ये WAQF Board करा नहीं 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 नहीं, बेटा है तब अपनी ज़मीन बेटे को दे सकते हो, ना दामाद को देने दूंगा, ना भांजे को देने दूंगा, ना मौसी को देने दूंगा, ना चाची को देने दूंगा। ये मतलब ये तो दादागिरी वाली बात हो गई ना।
अच्छा, एक बात और मैं जानना चाहती हूँ आपसे, चूंकि मेरा मतलब ये मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगी कि सरकार ने कदम उठाया, आप ख़त्म कर रहे हैं और उस तरफ बहुत सारे उन्होंने संशोधन, चालीस अमेंडमेंट्स की उन्होंने बात कर दी है, ऑलमोस्ट सारे अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट है। मुझे ये आज तक एक बात नहीं समझ में आती है कि ये महिलाओं के हितों की बात क्यों नहीं करते। तीन तलाक मोदी सरकार ने ख़त्म करवाया, महिलाओं को कहीं ना रिप्रेजेंटेशन देंगे ना कुछ, और जब महिलाओं की बात करते हैं तो कहते नहीं हमारे कानून तो बहुत स्ट्रांग बनाते हैं महिलाओं।
मैं मैं आपको कहते नहीं एकदम प्रमाण बताता हूँ। मैंने चार शादी को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया और वो मामला अभी पांच जजों को रेफर हो चुका है। उसका विरोध कौन कर रहा है? पर्सनल लॉ बोर्ड और जमीन जमीन अपना देवबंद कर रहा है, ठीक है। मैंने हलाला को चैलेंज किया, कौन विरोध कर रहा है? पर्सनल लॉ बोर्ड। और पर्सनल लॉ बोर्ड का नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि Owaisi ji personal law board के मेंबर हैं और पढ़े लिखे हैं, संविधान जानते हैं, कानून जानते हैं, विदेश से पढ़ के आए हैं, विदेशों में महिलाओं की क्या स्थिति वो जानते हैं, लेकिन फिर भी विरोध कर रहा है। मैंने तलाक हसन को चैलेंज किया, पर्सनल लॉ बोर्ड विरोध कर रहा है। मैंने तलाक अहसन को विरोध किया, पर्सनल लॉ बोर्ड विरोध कर रहा है। हमने तलाक बाइन को विरोध किया, पर्सनल लॉ बोर्ड चैलेंज कर रहा है। हमने तलाक किनाया को चैलेंज किया, पर्सनल लॉ बोर्ड विरोध चैलेंज कर रहा है। हमने मुताह को चैलेंज किया, फिर उसका विरोध हो रहा है। हमने मिसयार को चैलेंज किया, उसका भी विरोध हो रहा है।
और सारा विरोध करने वाले ओवैसी।
और ये जो मैंने नाम लिया, ये सब विदेशी कुरीतियां हैं। आपको मैं बताऊं कि भारत के अंदर जो कुरीतियां शुरू हुई उसको खत्म करने के लिए कानून बना। छुआछूत भारत में आया, कानून बन गया।
बिल्कुल सही बात है।
सती प्रथा आई, कानून बन गया। लेकिन जो चंगेजों के साथ यहाँ कुरीति आई, मंगोलों के साथ जो कुरीति आई, मुगलों के साथ जो कुरीति आई, तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया, मुता, मिर्यास, तहर, मिस्यार, तहर्रुस, चार शादी, हलाला, ये सब भारत की कुरीति नहीं है, ये विदेशी कुरीति है। उन और जहां पे ये कुरीतियां शुरू हुई थी वो कुरीतियां वहां बंद हो चुकी हैं और ये कुरीतियां भारत में ढोए जा रहे हैं।
वहां नहीं है अब, लेकिन यहाँ है अभी भी, बंद हो चुकी है।
और कौन ढो रहा है? ओवैसी, पर्सनल लॉ बोर्ड, हमारे तथाकथित धर्मगुरु, तथाकथित मौलवी। सोचिए जरा आप।
भाई ये तो महिलाओं के अधिकार की बात है और उसमें बात होती है तो इनको दिक्कत होता है। अब देखिए इसी में एक और दिलचस्प,
देखिए, अब मैं एक चीज बता दूं, ओवैसी कुछ भी कर लें, अब इस भारत में एक देश एक विधान चलेगा। अलग से वो जो फूफा बनने वाला जो कोशिश थी कि मैं तो फूफा हूं, मुझे तो विशेष दर्जा चाहिए, तो मुझे, हाँ, फूफा होकर नाराज होकर बैठे रहे वो ठीक है, लेकिन अब फूफा को विशेष दर्जा नहीं मिलेगा, न मनाया जाएगा।
अब फूफा नाराज होकर बैठे रहे और ना मनाया जाएगा,
इतने दिन बहुत फूफा बन लिए, खूब अपना विशेष दर्जा लेके घूमे, खूब अपनी मान मनोवल किए जब तक कांग्रेस का था। अब भैया तुम फूफा हो, नाराज होकर बैठे रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब तो देश में एक देश एक विधान चलेगा, वन नेशन वन लॉ चलेगा, चाहे वो जमीन जायदाद का मुकदमा हो, चाहे महिलाओं का अधिकार का मुकदमा हो, चाहे वो सिविल राइट का मामला हो, चाहे वो एजुकेशन का मामला हो, जो भी होगा, न विशेष दर्जा, न विशेष तालीम, न विशेष कुछ, अब चलेगा एक देश एक विधान।
इसीलिए आपको लगा लगता है कि सरकार ने कदम उठाया WAQF Board को लेकर,
इस इसलिए मैं कह रहा हूं कि भारत में वन नेशन वन लॉ होना चाहिए, one nation one property code, one nation one civil code, one nation one population code, one nation one penal code. जो कानून होना चाहिए सबके लिए लागू होना चाहिए। सठे साठ्यम समाचरित, भय बिन होए न प्रीत। कानून कठोर होगा, कानून का भय होगा, फिर लोग ठीक से रहेंगे। क्योंकि मैंने ये भी देखा,
लेकिन कानून के कठोर होने के साथ इसका पालन करवाना भी जरूरी है।
पालन करवाना बिल्कुल जरूरी है। आप वैसे भी देख लीजिए, जो अपराध भारत में है इतना अपराध दुबई में नहीं है, जितना अपराध भारत में इतना अपराध कुवैत में नहीं है, जितना अपराध भारत में उतना अपराध सिंगापुर में नहीं है। जिस जिस तरीके की घटनाएं भारत में होती रहती हैं आए दिन, कभी यहाँ सूटकेस में, यहाँ पे इसी संविधान की लिबर्टी का फायदा उठा रहे हैं, हिंदुओं के सहिष्णु होने का फायदा उठा रहे हैं।
धर्मनिरपेक्ष होने का फायदा उठा रहे हैं ना।
हिंदू सहिष्णु है, वो सोचता है कोई बात नहीं, तो इनको लगता है सब ठीक है। मुझे ऐसे लगता है कि अब इसका इलाज करने की ज़रूरत है और इलाज शुरू हो चुका है।
अच्छा, एक और बात, जो WAQF पर एक्शन सरकार ने लिया है, इसका इसका क्या असर आप देख रहे हैं पूरी सोसाइटी पर? क्योंकि बहुत चिंता का विषय है। आप जब आपने डेमोग्राफी की बात की, बहुत सारी चीज़ों की आपने बात की, आप आगे फ्यूचर इंपैक्ट क्या देख रहे हैं?
मेरा ये मानना है कि अब धीरे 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 करके जो यहाँ पे वो एक विशेष दर्जा मिला हुआ था, एक विशेष अपने आप को ताकत मिली हुई थी, वो ताकत खत्म होगी, सबको एक समान अधिकार मिलेगा और WAQF Board की मनमानी रुकेगी। WAQF Board की मनमानी रुकेगी तो इसके लिए पूरे भारत को फ़ायदा होगा, देश को फ़ायदा होगा।
नहीं तो ये तो कोर्ट चले जाएंगे इसके अगेंस्ट, ऐसा भी हो सकता है।
कोर्ट जाके कोई फ़ायदा नहीं। हमने WAQF Board को चैलेंज किया, WAQF एक्ट को चैलेंज किया, वो ऑलरेडी कोर्ट आ चुके हैं, हमारी पीएल का विरोध करने आ चुके हैं, ऐसा नहीं कोई आए नहीं, ऑलरेडी हैं, लेकिन उनके पास कोर्ट में विरोध करने का कोई उनके पास लॉजिक नहीं मिल रहा है, इसलिए वो टीवी पे हंगामा कर रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, बतौलेबाजी कर रहे हैं, मीडिया को बाइट दे रहे हैं। मैं यही तो पूछ रहा हूं कि मेरे को भारत के सम, जो आदमी WAQF की बात करे, मैं सबसे पूछता हूं, जो आदमी WAQF Board के समर्थन उससे पूछ लो कि भारत के संविधान में WAQF WAQF चार ये शब्द है कहाँ पे?
और ये खुला चैलेंज दे रहे हैं अश्विनी जी, भाई आइए बताइए कहाँ है। हो सकता है इन्होंने न देखा हो, हो सकता है इनकी नजर कमजोर हो गई हो, लेकिन वो लोग जिनकी नजर हमेशा एक तरह से कहें कि सिर्फ और सिर्फ दोहरेपन के जरिए अपने को स्थापित करती रही है, उनको चैलेंज है। क्यों अश्विनी जी, सही कह रही हूँ ना?
बिल्कुल बिल्कुल कह रहा हूं, बिल्कुल मैं कह रहा हूं कि आप कोई अगर जज जज इसके समर्थक हैं, जज साहब आ जाएं सामने, ओवैसी साहब बड़े, वो तो बैरिस्टर हैं, बाहर से वकालत करके आए, वो आके मुझे इस पर एक बार चर्चा कर लें, बहस कर लें, या जिसको भी लगता है कि WAQF Board जायज है।
अश्विनी जी, आप एक बात मैं और समझना चाहती हूँ, क्योंकि आपने बार बार ओवैसी का जिक्र किया, ओवैसी ओवैसी, तो क्या ओवैसी आपको ऐसे लगते हैं कि वो अपनी ही कौम को बरगला रहे हैं, अपनी ही कौम का इस्तेमाल कर रहे हैं खुद के फायदे के लिए?
मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन ओवैसी हैं, सबसे बड़े दुश्मन, क्योंकि मैं बिल्कुल बहुत गंभीरता के साथ कह रहा हूं, वो चाहते हैं कि मुस्लिम्स का पिछड़ापन बढ़ा रहे, वो चाहते हैं कि Muslim, क्योंकि जब पिछड़ा रहेगा, वो गरीब रहेगा तो उनकी बात सुनता रहेगा।
आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, क्यों नहीं तो आप पिछड़ों की बात कैसे कह रहे हैं? उन्होंने तो इतने सारे स्कूल बनवाए हैं और इतने सारे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, हॉस्पिटल्स हैं, तो फिर कैसे पिछड़ापन है?
नहीं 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 नहीं, ये तो उनका दोहरा मापदंड है। वो एक तरफ कहते हैं Sachar committee, Sachar committee, Sachar committee कह रही Muslim पिछड़े हैं, कई बार तो वैसे खुद ही कहते हैं कि Muslim दलितों से भी पिछड़े हैं, कई बार खुद ही कह चुके हैं। एक तरफ कहते हैं पिछड़े हैं, एक तरफ कहते हैं मैंने काम भी किया, अगर आपने काम किया तो अगड़े क्यों नहीं हो गए, और आपने अगर पिछड़े हैं तो इसका मतलब आपने काम नहीं किया, तो झूठ है उनका। मेरा ये मानना है कि कभी भी वो मुस्लिम्स को भारतीय नहीं बनने दे रहे हैं। और Muslim, Muslim क्या, वो कन्वर्टेड हिंदू है। अल्टीमेटली जो भारत में Muslim है, एक्चुअल में वो है तो कन्वर्टेड हिंदू। कोई 400 साल पहले, कोई 500 साल पहले, अल्टीमेटली हमारे और उनके पूर्वज ऐसा नहीं कि अलग अलग है। भारत में जो लोग भी हैं, अगर आप उनकी पाँच पीढ़ी का इतिहास उठा के देख लीजिए, आठ आठ पीढ़ी का इतिहास देख लीजिए, तो सारे या तो कोई यादव निकलेगा, कोई पटेल निकलेगा, कोई शर्मा निकलेगा, कोई जो है त्यागी निकलेगा, कोई चौधरी निकलेगा, कोई गुजर निकलेगा, कोई जाट निकलेगा, कोई जाटव निकलेगा।
तो आप ये कह रहे हैं अश्विनी जी, आप ये कह रहे हैं कि इनकी ये कोशिश है कि एक ऐसा वक्त ले आओ जहां इस किसी से पूछो कि आप कौन हो, तो वो खुद को Muslim बोले ना कि भारतीय बोले।
ये यही दिक्कत हो रही है और इसीलिए ये एक इनकी बहुत बड़ी, मतलब मैं तो सरकार से निवेदन करूंगा कि जो 2012 में राइट टू एजुकेशन एक्ट को कांग्रेस ने बदला, उसको भी ठीक करें। राइट टू एजुकेशन एक्ट जब बना तो वो देश के सभी स्कूलों पे लागू होता था। उसमें यह था कि 14 साल तक के बच्चे जहां भी पढ़ेंगे वहां राइट टू एजुकेशन एक्ट लागू होगा। उसका फ़ायदा ये था कि जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वहां के अधिकारी, वहां के लोग जाएंगे, ऑडिटर ये देखेंगे कि वहां कौन बच्चा पढ़ रहा है, कौन पढ़ा रहा है, पढ़ाने वाले की क्वालिफिकेशन क्या है, वो कितना पढ़ा लिखा है, कौन सी किताब पढ़ाई जाती है, ये सब था।
लेकिन विरोध किसने किया? पर्सनल लॉ बोर्ड ने। विरोध किए किसने किया? जमीयत ने। और उस विरोध में कांग्रेस ने 2012 में राइट टू एजुकेशन के दायरे से मदरसों को निकाल दिया। तो नतीजा क्या हुआ? आज की डेट में मदरसे में क्या पढ़ाया जाता है, कौन सी स्कूल पढ़ा, कौन सी किताब पढ़ाई जाती है, क्या सिलेबस है, क्या करिकुलम है, पढ़ाने वाला कौन है, कुछ नहीं पता सरकार को। बाकी पूरे देश में
नहीं, मदरसों को लेकर उत्तर प्रदेश की सरकार ने नियम दिया हुआ है मदरसों को लेकर।
बाकी पूरे देश में आपको टीचर बनने के लिए टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा, टीटी बोलते हैं उसको। लेकिन मदरसे में टीचर बनने के लिए मेरा ये मानना है कि उसको हमने चैलेंज किया हुआ, मैंने आपको कहा बता दिया।
तो अगला नंबर मदरसों का है।
कांग्रेस ने 50 महापाप किए हैं।
WAQF Board गया, अब मदरसों,
कांग्रेस कांग्रेस ने संसद के अंदर 50 महापाप किए हैं, 50। और उस 50 में से 25 को मैं चैलेंज कर चुका हूं। जो 2012 में इन्होंने मदरसे को निकाला है, मैं उसको भी चैलेंज कर चुका हूं। ये वक्त बच्चों को भी नहीं, वो चाह रहे बच्चे पीछे रहें, वो चाह रहे हैं कि बच्चे मेन स्ट्रीम में आए ना, बच्चों को physics, chemistry, math, zoology, botany आए ना, बच, बच्चे भारत का असली इतिहास पढ़ ही ना पाए, बच्चे वो पढ़े जो उनको मदरसों में सिखाई जाती है।
मतलब बच्चों को भी नहीं छोड़ रहे ताकि वो समझदार हो जाएंगे,
और मदरसों में क्या सिखाया जा रहा है? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह, अल्लाह के अलावा दूसरा कोई इबादत के लायक ही नहीं, बस मदरसों में ये सिखाया जा रहा है।
यानी ब्रेन वॉश हो रहा है।
मदरसों में एक तरीके, भाई मदरसों में भारत की संस्कृति थोड़ी सिखाई जा रही है, मदरसों में भारत के पूर्वज थोड़ी सिखाया जा रहा है, मदरसों में भारत का असली इतिहास थोड़ी पढ़ाया जा रहा है। मदरसों में इतिहास कहाँ पढ़ाया जा रहा है? पंद्रहवीं शताब्दी के बाद वाला। अरे हमारा इतिहास तो हजारों साल पुराना है, मदरसों में राजा हरिश्चंद्र को नहीं पढ़ाया जा रहा है।
मतलब आप ये कह रहे हैं उनको भारतीय नहीं बनाया जा रहा।
नहीं, मदरसों में योग थोड़ी होता है, मदरसों में प्राणायाम थोड़ी होता है, मदरसों में अष्टांग योग थोड़ी सिखाते हैं, मदरसों में आपका जो है अपना योग प्राणायाम, भारत का इतिहास, हमारे पूर्वज, हमारा इतिहास, हमारी संस्कृति, ये सब थोड़ी पढ़ाया जाता है। तो वो लगातार वो एक तरीके से वो Muslim बन रहे हैं मदरसे में, भारतीय नहीं बन रहे। बच्चों का पहले बच्चों को भारतीय बनाना जरूरी है, उसके बाद वो हिंदू Muslim बने।
बिल्कुल, तो ये Ashwini Upadhyay जी का एक तरह से चैलेंज भी है बहुत सारी बातों को लेकर, और वो सीधे सीधे कह रहे हैं जो वक्फ पर सरकार एक्शन ले रही है इसके बहुत बड़े इम्पैक्ट होंगे। और एक तरह से कहें कि वो तमाम अश्विनी जी कह रहे हैं गलतियां उन पे अब सुधार की तरफ सरकार तेजी के साथ एक्शन मोड में है।
बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए और शुरू हो चुका है।
बहुत बहुत धन्यवाद अश्विनी जी हमारे से बात करने के लिए और इतनी महत्वपूर्ण बातों को रखने के लिए। तो हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जो विषय है उन पर हम बातचीत करते रहेंगे, लेकिन हमारा जो कार्यक्रम है वो आपको कैसा लग रहा है, अगर आपके भी कोई सुझाव है तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए।